सब्सक्राइब करें टेकिये मच चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट टेकनोलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए इस वीडियो में आपको बताऊंगा किस तरह से आप इंस्टाग्राम के अकाउंट को पर्मेनेंटली डिलीट कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं तो फ्रेंड्स इंस्टाग्राम को ओपिन कर लेते हैं मैं इसके लिए यूजर कर आपको इसी ब्रावजर इस्तमाल कर सकते हैं तो यहांपर हम इन्स्टाग्राम को पहले ओपिन कर लेते हैं कि यहां पर लोगइन कर लैता है जिस एकांट को आज में डिलीड करना है उसका हम लोगइन कर लेता हूं तो जैसी आप देख सकते हैं मैं लोगिन कर चुगा हूँ तो simply यहाँ पर जो लोगो बना हुआ रहा है एकाउंट का यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और जोप लेफ्ट में आपको एक सेटिंग का आइकन दिखेगा इस पर हम क्लिक कर देंगे और इसको हम स्क्रोल करेंगे नीचे आज पर मिलेगा help center, about वाली टेप में मिलेगा help center, help center को open कर देंगे इसको हम सबसे नीचे स्क्रोल करेंगे language چेंज कर देंगे, यहाँ पर आपको एक dawn pencil credit का time icon दिखेगे इस पर हम क्लिक कर देंगे इसको हम नीचे स्क्रोल करेंगे यहाँ पर आपको मिल जागा English UK US कोई से भी करतेंगे English तो ठीक है यहाँ पर English हो चुकी है हमारी अब यहाँ पर हम Find करेंगे Managing Your Account यहाँ पर लिखागा Delete Your Account तो Simply हम इसमें क्लिक करतेंगे और How Do I Temporary Disable My Account अगर आपको Temporary Disable करना है तो आप यह यह step को फोर्म कर सकते हैं और Permanently Delete करना है तो हम इसमें क्लिक करके देख लेते हैं यहाँ पर आपको मिल जाएगा Go To The Delete Your Account पैज इसमें क्लिक कर देंगे तो गाइस यहाँ पर डिलेटिंग वाला पैज ओपन हो चुका है और यह पूछ रहा है Why You Are Deleting Your Account आपने अकाउंट को क्यों डिलेट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हैं यहाँ पर अपना पासफ़र्ट डालेंगे और यहाँ पर प्रमेंटी डिलेट माइकाउंट पर क्लिक कर देंगे